Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस channel में। तो आप देख रहे होंगे आज का जो टॉपिक है कि जीतने से पहले जीत और हारने से पहले हार कभी नहीं माननी चाहिए। और ये बहुत ही सही है, अगर आप चेस का गेम खेले होंगे तो आपको पता होगा कि कई बार आप आ, सोच लेते हो कि आप बस जीतने वाले हो और आप एक मिस्टेक करते हो और बस आप हार जाते हो। अगर कोई चेस का गेम खेला हो तो इसलिए स्पेशली ये बना हुआ है, पिक बनी हुई है। और आ, आप और ज़िंदगी में भी ऐसे ही होता है। आ, कई बार कई बार हम मान लेते हैं कि हम बस जीतने वाले हैं और हम अपने इनपुट में कमी कर देते हैं, हम हमारी प्लानिंग में कमी कर देते हैं, थॉट में कमी कर देते हैं और हम हार जाते हैं। वो कई बार पता है आपको पता ही नहीं चलता कि आप ना उसके पास में जाके हारे हो, क्योंकि हार तो हार होती है, पता नहीं चल पाता कि आप कितने पास पहुंचे थे कि नहीं पहुंचे थे, क्योंकि इसका कोई आंसर नहीं होता कि कितने परसेंटेज वहां तक पहुंचे थे। हार तो हार होती है। तो कई बार ना, कई बार आपका थोड़ी सी लापरवाही आपकी ज़िंदगी में ना फेलियर लेके आ जाती है, थोड़ी सी लापरवाही। और आप ये नहीं बोल सकते हो कि मैं आ, मतलब मैं फेल हूँ और मैं फेलियर हूँ। तो आप जब तक जब तक ना पूरे कंप्लीटली कंप्लीटली आपकी लाइफ में, जैसे बोला ना कि हारने से पहले हार कभी नहीं माननी चाहिए। और मैं तो बोलता हूँ कि हारने वाली बात ही नहीं है, लर्निंग वाली बात है। चेस वाला गेम है तो ठीक है, हारने वाली बात बोल रहे हैं कि चेस चेस स्पेशली चेस वाली बात अगर मैं करूँ, लाइफ को भी आप रिलेट कर सकते हैं चेस के गेम से कि जब तक ज़िंदगी चल रही है, जब तक आपकी फाइट चल रही है, आप फाइट करते रहो। मतलब उसमें कभी मत सोचो कि आपको पता फाइट मतलब आ, आप हारने वाले हो, क्या पता ज़िंदगी में ज़िंदगी में कब कौन से मोड़ पे चीज़ें चेंज हो जाए। आपकी लाइफ में कई बार आप देखोगे बहुत ख़राब दिन चल रहा है, आज पूरा दिन खराब रहा, आपको लगता है आप अनलकी हो। सुबह आप आराम से उठते हो, नहाते हो, आपको लगता है कि ऐसा कुछ चल ही नहीं रहा है, ठीक ठाक है ज़िंदगी, चीज़ें अपने आप ठीक हो गई। कभी कभी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाती है, यकीन मानिए। आप कई बार लाइफ में देखे होंगे कभी कभी अच्छा चल रहा था और आप बड़े हैप्पी थे और यस आप बोल रहे थे यस लाइफ इज गुड और इंटरनल बड़ी गुड फीलिंग थी और एकदम से कुछ एक्सीडेंटल चीज़ें हुई और आपकी लाइफ पूरी की पूरी इधर से उधर हो गई। तो कई बार आपके हाथ में चीज़ें नहीं रहती है, तो इट्स ओके, इस लाइफ को आपको तो जीना है ना। इसलिए मैं ये जरूर बोलूँगा कि आप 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 हमेशा लास्ट दम तक फाइट करो, उसमें कभी कमी मत रखो। आपको ज़िंदगी में कभी भी मलाल नहीं होना चाहिए। आज से आने वाले पाँच साल, दस साल बाद, पंद्रह साल बाद कि अरे यार वो फाइट ना मैं मतलब ना पूरे एफर्ट के साथ नहीं लड़ा था, काश मैं एफर्ट के साथ लड़ता। क्योंकि पाँच साल या दस साल बाद ना आपको पता चल जाता है कि आप कितने लिमिट से, कितने एरर से हारे थे। ये ना समय तुरंत नहीं पता चलता, तुरंत नहीं पता चलता। पाँच से दस साल बाद आपके गुड आइडिया हो जाता है, क्योंकि एक्सपीरियंस के साथ साथ जैसे जैसे आप मैच्योर होते जाते हैं, आपको आइडिया, आपका नॉलेज, आपका एक्सपीरियंस बड़ा बेहतरीन होते जाता है। लेकिन अभी अभी आपको नहीं पता चलेगा। इसलिए मैं वो लगता है कि जब भी आप अपना इनपुट दे रहे हो, आप इतना अपना इतने अच्छे तरीके से, इतने प्लानिंग वे में, इतना एक्स्ट्रा इनपुट के साथ फोर्स करो, प्रेशर डालो कि चीज़ें मतलब आपको अगर अचीव करना है तो आप अचीव कर सको, उसमें कुछ कमी मत रखो। और ये ये फीलिंग जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है। और ये ये ना ये आपका एटीट्यूड होना चाहिए।
समझ रहे हो ना? कई बार लोगों को लगता है कि यार ना अपन ठीक है कर लेते हैं करके, ये आपका कोई यूनिवर्सिटी का एग्जाम नहीं है कि चार दिन पढ़े, तीन रात जगे और एक पेपर निकल लिया। नहीं यार, ये यूनिवर्सिटी का एग्जाम नहीं है। और आप, आपको लगता है कि मैं एक एग्जाम निकालूंगा कैसे भी करके और फिर मैं बड़ा बड़ी ज़िंदगी मेरी मस्त होगी। नहीं यार, पूरा कॉम्पिटिशन का दौर है, पता है आपको। आपको अपना एटीट्यूड बनाना पड़ेगा। मैं तो बोलता हूं कि अगर किसी का सपोज करो कि टॉप 50 रैंक आ गया और एक का टॉप 500 रैंक आ गया, मैं लिख के बता सकता हूं कि इसका एटीट्यूड अगर टॉप 500, फाइव, 500 जिसका रैंक है उसका अगर एटीट्यूड अगर लाइफ के रिस्पेक्ट में, लर्निंग के रिस्पेक्ट में अच्छा है, तो अगले आने वाले 10 साल भी नहीं, 5 साल के अंदर में टॉप जो 500 रैंक है वो 50 वाले को क्रॉस कर जाएगा। चैलेंज के साथ बोल रहा हूँ। और, और मैं तो लास्ट 16 साल से जब से पढ़ा रहा हूँ तब से मैं पूरे एक्सपीरियंस देखा हूँ लोगों के साथ, एकदम रियल मैं अपने अपने सामने देखा हूँ, जिन लोगों को जानता हूँ। ऐसा भी नहीं कि कोई गूगल सर्च करके कहीं पढ़ा था कि कोई बोला कि कुछ, कोई कुछ भी कर सकता है, कोई कुछ भी। के एफ सी का आप कई बार स्टोरी पढ़ते होंगे कि इतने रिटायर होने के बाद वो के एफ सी स्टार्ट किया। मैं वो सब स्टोरी की बात कभी भी नहीं करता। मेरे को लगता है कि ठीक है वो सही स्टोरी, लेकिन तो भी बात नहीं करता। मैं नॉर्मली उन बात उनको करता हूँ जिनको मैं एकदम देखा हूँ। मेरे पास खुद के पास इतने रियल एग्जाम्पल है कि मेरे को गूगल की एक स्टोरी की नीड नहीं है, जो कि रियल है। ऐसा नहीं है कि गूगल की स्टोरी रियल नहीं है, रियल है, लेकिन मेरे को नीड नहीं है ना। इतने नॉर्मल लोग की स्टोरी से मैं इतना सारा देख सकता हूँ, इंस्पायर हो सकता हूँ, समझ सकता हूँ, तो मैं क्यों दूसरी स्टोरी लूँ। तो ये आपको देखना होता है कि आप अपनी स्टोरी को, आप अपनी फाइट को किस हद तक कैसे लड़ते हो। हार भी जाओ, जिसको मैं हार नहीं बोलता, अगर मान भी लेते कि आप हार भी जाओ तो गम नहीं होना चाहिए किसी भी चीज़ का। हर चीज़ को ना अपने लास्ट दम तक, लास्ट फीलिंग तक खेलना चाहिए, लास्ट फीलिंग तक एफर्ट मारना चाहिए। यही मैं ज़िंदगी में सीखा हूँ। लोगों को लगता है कि सर आप तो सक्सेसफुल हो सर, तो आप, आप तो सर बोल सकते हो ना सर ऐसा कि ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए सर। जितने सक्सेसफुल लोग होते हैं सर बहुत मोटिवेशनल बात करते हैं सर। जब आप अचीव कर लेते हो तो बहुत मोटिवेशनल बातें निकलती है, बड़े अच्छे अच्छे स्टेटमेंट, बड़े अच्छे अच्छे कोट आप यूज कर पाते हो। एक सक्सेसफुल लोग तो कर पाते हैं सर, फेलियर का दर्द कौन समझता है सर? मैं बोलता हूँ कि आ, मैं समझता हूँ, क्योंकि जो आपको दिखता है वो सक्सेस है, जो आपको नहीं दिखता वो फेलियर है। मेरा बहुत सारे मैं प्लान करता हूँ, उसमें से कुछ एग्जीक्यूट होते हैं और वो इंडिया लेवल पे हिट हो जाते हैं और पूरे इंडिया देखती है और लोग देखते हैं GATE ACADEMY इतना बड़ा ब्रांड है, लोग देखते हैं कि Umesh Dhande एक सक्सेसफुल पर्सन है, एक रिच पर्सन है, लेकिन मेरी प्लानिंग उससे भी ज़्यादा होती है, ये यकीन मानिए। मतलब कई बार ना जब लोग मेरे को कांग्रेस बोलते हैं, कॉन्ग्रेचुलेसन बोलते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, तब मैं फेलियर वाली फीलिंग को फेस करता हूँ, क्योंकि मैं जो सोचा था वैसा हुआ नहीं, बहुत खराब हुआ। लेकिन जो खराब था वो, वो अपने आप में लोगों के लिए हिट था और मैं हैप्पी नहीं हूँ। लोग भले चाहे कांग्रेस बोल रहे, बहुत बार जिंदगी की बहुत सारे सिचुएशन में सब चीज़ें होती रही है। इसका मतलब है कि सोचो मैं प्लान कितना अच्छे तरीके से सोचता हूँ, कितना नेक्स्ट लेवल सोचता हूँ कि कुछ चीज़ें अगर मेरे को लगती कि नहीं हुई यार, और लोग बोलते यार क्या गजब का प्लान था, हिट कर दिया यार, आप तो क्या सोचते हो। तो हमेशा लोगों के नजरिए पर डिपेंड करता है कि लोग क्या सोचते हैं।
तो मेरे को लगता है कि आपके इनपुट में कोई कमी नहीं होना चाहिए, आपकी प्लानिंग में कोई कमी नहीं होना चाहिए, स्मार्टनेस वाले पार्ट में कमी नहीं होना चाहिए, आपके डेडिकेशन में कमी नहीं होना चाहिए। आपको एक स्मार्ट पर्सन बनना है, पता है आपको, एक स्मार्ट पर्सन, रैंकर नहीं, रैंकर नहीं, स्मार्ट पर्सन। रैंकर हार सकता है लाइफ, स्मार्ट पर्सन लाइफ को नहीं हारेगा। स्मार्ट पर्सन बनो, लॉयल, ऑनेस्टी के साथ एक स्मार्ट पर्सन बनो, नहीं हारोगे लाइफ को। आपको लगता है कि रिच पर्सन का मतलब सबसे बड़ा व्यक्ति होता है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बहुत सारी डेफिनेशन है सक्सेस की, बहुत सारी डेफिनेशन है जिंदगी जीने की। आपको ये जो जर्नी है इसको एंजॉय करना है, बोला जो डेस्टिनेशन है ना, वहां तक पहुंचने की जो जर्नी है उसको एंजॉय करना है आपको, उसको सीखो आप। तो बस यही था। तो आज का कोट बड़ा अच्छा था कि जीतने से पहले जीत और हारने से पहले हार नहीं मानना चाहिए, कभी भी नहीं। क्या पता जीतते जीतते हार जाओ, क्या पता हारते हारते जीत जाओ, ये जिंदगी है, ये जिंदगी, और इस जिंदगी में ऐसे बहुत सारे रास्ते आएंगे। इसलिए ना पूरा का पूरा एफर्ट देते रहो जितना आप दे सकते हो, और फिर जो होगा यार देखा जाएगा, इट्स ओके, एक्सेप्टेंस रखो। पूरे दुनिया के सब लोग तो रिच नहीं है, पूरे दुनिया के सब लोग तो सक्सेसफुल नहीं है, हमारे मम्मी पापा लोग तो अमीर नहीं है, बहुत मिडिल क्लास फैमिली के मम्मी पापा अमीर होते हैं क्या? क्या उनको बहुत सारे लोग बोलते हो कि you are the great, you are the great? नहीं ना। तो क्या वो एग्जैक्टली फेलियर है? नहीं ना, ऐसा थोड़ी होता है। हर बार हमारे सोचने का तरीका, हमको लगता है कि एग्जाम नहीं निकाला फेलियर, नो यार, एक एग्जाम में लर्निंग वाली चीजें होती है, लर्न करते जाओ, हर दिन लर्न करते जाओ, सीखो, इनपुट देते रहो, हर दिन सीखते रहो। पांच साल दस साल बाद आप देखोगे कि आप बहुत ही पावरफुल पॉजिटिव पर्सन बन के निकले हो और आप लाइफ बहुत अच्छे से जी रहे हो, यकीन मानिए। यही मैं मैसेज लोगों को देना चाहता हूँ, यही मैं मैसेज लोगों को देना चाहता हूँ, क्योंकि यही, यही लाइफ है, एक्चुअली यही लाइफ है। ठीक है, चलो, तो आप ऐसे ही व्हाट्सअप की स्टेटस बनाते रहिए, फेसबुक में शेयर करते रहिए, आप में से थॉट शेयर कीजिए, आप मेरे को टॉपिक बताते रहिए, हमेशा आप रिप्लाई करते रहिए, गुड मॉर्निंग लिखते रहिए, आप कमेंट्स करते रहिए, आपके कमेंट्स मोटिवेट करते, आप अप्रिशिएट करते, आप बहुत अच्छे तरीके से अपने थॉट को रखिए, आप बताइए कि आप ज़िंदगी में क्या सीख रहे हो, ये मोटिवेशनल जो वीडियो आपके लिए कितना हेल्पफुल है, आप अपने थॉट में से शेयर कीजिए। ये जो कॉम्बिनेशन होगा ना, ये सोसाइटी में रिवॉल्यूशन लेके आएगा, एक न्यू चेंज लेके आएगा, यकीन मानिए, यकीन मानिए। मैं तो यकीन मानता हूं, अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना यकीन मानते हैं। मैं तो मानता हूं, मैं तो मानता हूं, और ये चेंज होगा, यकीनन चेंज होगा। ठीक है, okay, thank you, love you all.